नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Education Classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, bpsc की तरफ से जो कटऑफ की बातें हो रही थी वो जारी कर दिया गया है ऑफिशियल कटऑफ की तरफ से। उसके बाद bpsc की तरफ से जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कक्षा नौ से लेकर बारहवीं तक का किया गया था, उससे रिलेटेड कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जिनका जो मेरिट में, मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया था। अब नाम न आने के कारण उनका जो मेन कारण है वो भी अपने bpsc के साइट पर अपलोड कर दिया गया है, जो कि आपके सामने दिख ही रहा होगा। जैसे ही bpsc के साइट पर जाएंगे तो ये चीज़ें आपको पूरी डिटेल में दिखेगी। उसके बाद आपको हम बता दें कि bpsc के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी जब कट ऑफ जारी हुआ तो उसके बाद ट्वीट कर कर एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी है, तो उस पर भी चर्चा करेंगे और बाकी उस पर भी हम चर्चा करने वाले हैं जो कट ऑफ जारी किया गया है bpsc के द्वारा, तो उस पर कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सेम कट ऑफ हो, कट ऑफ होते हुए भी उनका सिलेक्शन या मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, उसके कारण को थोड़ा समझने की का कार्य करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पहली चीज आपको बता दें कि bpsc की तरफ से जो है कट ऑफ जारी कर दिया गया है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। उसके बाद कक्षा नौ के कैंडिडेट कक्षा ग्यारह, नौ, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं और नौ, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं के जो कैंडिडेट हैं उनका जो मेन कारण है लिस्ट में न आने का नाम, वो चीज़ें जो इस पर जारी किया गया है। कुछ ही कैंडिडेट हैं जिनका नाम के साथ लिस्ट आया हुआ है, वो भी आपको दिखाऊंगा। जैसे देखिए कक्षा नौ दस के कैंडिडेट को इन्होंने बताया कि candidate not in included merit list due to beginning absent of document verification, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करते वक्त ये एब्सेंट थे, तो पहला कारण न कहा गया कक्षा नौ दस के। दूसरा कारण कक्षा नौ दस के अभ्यर्थियों को कहा गया कि not included merit list beginning absent in qualify language paper में आप क्वालिफाई ही नहीं किए हैं, इसीलिए आपका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया। तो दो कारण कक्षा नौ दस के अभ्यर्थियों को बताया गया है, उनका लिस्ट भी आया है कि जिन जिन अभ्यर्थियों का नहीं हुआ है तो उसको भी देखूंगा। यही बात कक्षा ग्यारह और बारह वाले दोनों बातें जो है यही कही गई है। तो ये चीजें हैं। उसके बाद अभी हम आपको दिखाते हैं, पहले ये ट्वीट इनका देख लेते हैं। ट्वीट इन्होंने किया कि D tre cut off mark और डिसक्वालीफाइड कैंडिडेट, जो भी कट ऑफ मार्क के अंतर्गत नहीं आए हैं या डिसक्वालीफाइड कैंडिडेट हुए हैं, उनका लिस्ट है बिन डिक्लेयर हो गया है। उसके बाद वही कैंडिडेट जो मैं अभी आपको दिखाया वेरिसन ओमार सीट, इनका ओमार सीट भी जो लैंग्वेज पेपर का है वो भी अपलोड कर दिया जाएगा। ये अतुल प्रसाद जी की तरफ से अभी हाल ही का ट्वीट दिया गया है। उसके बाद हम आपको चलते हैं सीधे कटऑफ पर चलकर दिखाते हैं। तो चलिए कटऑफ पर चलते हैं। ये रहा कटऑफ, देखिए यहाँ पर दिया गया है कटऑफ कक्षा एक से पाँच तक, कक्षा नौ से दसवीं तक और ग्यारहवीं से बारहवीं तक, तीनों कटऑफ दिए जो है दिया गया है।
bpsc के द्वारा, bpsc के साइट पर। नहीं तो आप हमारे टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, वहां पर चले जाइए, सारी जो है पीडीएफ आपको मिल जाएगी, चाहे वो कक्षा नौवीं से दसवीं की बात करें, कक्षा ग्यारहवीं से बारहवीं की बात करें, सब कौन से कैंडिडेट को सिलेक्ट क्यों नहीं हुआ है, कौन सा कैंडिडेट लैंग्वेज पेपर में फेल है, सारा पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जुड़ जाइएगा। उसके बाद हम बात करते हैं कटऑफ की। देखिए कक्षा एक से पांचवी मेन इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा बच्चे इसी में है। जनरल कैटेगरी का जो अन रिजर्व जो होता है सड़सठ मेरिट बना है और अनरिजर्व में फीमेल में संतावन मेरिट बना है। लेकिन कुछ कैंडिडेट ऐसे भी है जिनका इतने मार्क्स पाने के बाद भी जो है सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो कारण मेन चीज वो बताया गया है bpsc के द्वारा, जो आपको मैं नीचे दिखा देता हूँ, नीचे पॉइंट में लिखा गया है। यहाँ पर एनए का अर्थ होता है उपलब्ध नहीं। यहाँ पर जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पर एनए लिखा हुआ है हर जगह, तो इस विभाग में जो है कैंडिडेट ही उपलब्ध नहीं है bpsc को कि उसका रिजल्ट जारी करे, तो इसीलिए एनए का मतलब होता है कि अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं। दूसरा पॉइंट इसमें कहा है कि वैसे अभ्यर्थी जिनको लिखित परीक्षा में अपने आरक्षण कोटि के कट ऑफ अंक प्राप्त हुए हैं, परंतु उनका अनुक्रमांक सफल अभ्यर्थियों के परीक्षा फल की सूची में अंकित नहीं है, जिसका कारण यह है कि लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ के कुल प्राप्तांक समान होने की स्थिति में पहले उम्र तथा उम्र में समान होने की स्थिति में देवनागरी लिपि में वर्णमाला के अनुसार नाम वाले उम्मीदवार को वरीयता दी गई है। यानी कि अगर आप तय कटऑफ के अंतर्गत भी आते हैं फिर भी आपका कटऑफ के अंतर्गत नाम नहीं आया, इसका कारण है कि आपका जो कटऑफ है वो आपके साथ, मतलब कि जैसे होता है कि मान लीजिए कुछ कैंडिडेट कुछ सीटें बच जाती है तो कुछ कैंडिडेट क्या होते हैं कि उसी को सिलेक्ट करना पड़ता है, तो वहां पर जब कटऑफ की बराबरी हो जाता है कैंडिडेट के सामने, तो उस समय उसमें या तो डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा कि किसका डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा है उसको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, और नहीं तो जब वैसी डेट ऑफ बर्थ भी अगर समान हो जाता है तो उस स्थिति में उसको अल्फाबेट के अनुसार जो है छांट दिया जाता है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। पहला पॉइंट ये एक कारण हो सकता है समान कट ऑफ होने की स्थिति में। तो मान लीजिए किसी को अन जनरल का जो है आपको बता दें कि सड़सठ मेरिट बना है, तो सड़सठ पर बहुत से बच्चे होंगे, लेकिन सीट इनके पास सीमित ही बचा होगा। अब उस सीट को भरने के लिए इन लोगों ने कुछ बच्चों का रिजल्ट दिया, मतलब मेरिट लिस्ट में नाम दिया, कुछ बच्चों को नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? तो ये दूसरा कारण मेन कारण था। अब आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा एक कारण हो सकता है कि वैसे अभ्यर्थी जिनको लिखित परीक्षा में अपने आरक्षण कोटि के कट ऑफ अंक से अधिक प्राप्त हुआ है, परंतु उनके द्वारा समर्पित दस्तावेज प्राप्तांकों का सत्यापन डीएवी में विसंगति अयोग्य पाए जाने अथवा भाषा विषय में अर्हता प्राप्त नहीं होने के कारण भी परीक्षा फल घोषित नहीं किया गया है। या तो आप अर्हता में फेल हो गए होंगे या तो आपको दस्तावेज में कोई गड़बड़ी होगी, इसके वजह से फेल हो गए होंगे। तो यही दो मेन कारण हो सकते हैं आपका कटऑफ में नाम न आने का। और कटऑफ में ना आने का मेन कारण आपको समझ में आ गया हो तो आप एक चीजें समझ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ देखिएगा, यहाँ एक बहुत बड़ी मिस्टेक हुआ है bpsc के द्वारा कि यहाँ पर अनरिजर्व और अनरिजर्व फीमेल का कटअप जो है, जो कि अलग अलग दस मार्क का अंतर है। यहाँ सेम देखिएगा दस मार्क का अंतर है। अब कारण क्या है कि दोनों शिफ्ट अलग अलग में पेपर हुआ है, चाहे फीमेल की बात करें और चाहे मेल की बात करें, लेकिन यहाँ का पेपर का लेवल अलग है, तो bpsc के द्वारा नॉर्मलाइजेशन भी नहीं किया गया है। अब कोई व्यक्ति को सड़सठ होगा, अब क्यों सिलेक्शन नहीं होगा, तो उसको या तो दो चीजें कंडीशन मैंने नीचे आपको बता दिया। उसके बाद कुछ और जैसे कि कक्षा नौ दस के और ग्यारहवीं बारहवीं के जो बच्चे हैं उनका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, वो चीज़ें आपको अब दिखा रहे हैं। तो चलिए वहां पर चलते। जैसे यहाँ पर देखिए लिस्ट 11 से 12 candidate absent in document verification या document unverified hence not considered for merit list. ये कारण हो सकता है कि आपने डॉक्यूमेंट सही से, अब देखिए यहाँ पर बताया है रोल नंबर इस व्यक्ति का हिंदी में एस्टेट का सर्टिफिकेट नॉट अपलोड, इन्होंने एस्टेट का सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया था, तो ये कारण हो सकता है कि इनका लिस्ट में नाम नहीं होगा कक्षा इससे ग्यारहवीं से बारहवीं तक। तो ये एक कारण आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे बहुत से अभ्यर्थी हैं, जैसे कि लगभग इसमें हमको लगता है कि छह सौ बारह सौ छह सौ बारह अभ्यर्थी इसमें हैं। C state certificate is not upload, तो ये कारण हो सकता है लिस्ट में नाम नाम आने का। अब देखिए यहाँ पर जो है कक्षा 11 से 12 candidate absent in qualified paper, मतलब जो 30 नंबर लाना था लैंग्वेज में उसमें नहीं लाए। जैसे देखिए ये, ये रोल नंबर है इंग्लिश में, इन्होंने not qualified in language paper. उसके बाद कुछ व्यक्ति एब्सेंट भी थे, क्वालिफाइंग पेपर जो लैंग्वेज वाला पेपर था उसमें एब्सेंट भी थे, तो इसके कारण भी उनको फेल कर दिया गया है या मेरिट लिस्ट में नाम नहीं लिया गया है। तो ये कक्षा 11 से 12 का हमने दोनों कंडीशन दिखा दिया। इसमें भी लगभग कितने व्यक्ति हैं, लगभग इसमें भी 60 व्यक्ति जो है इसमें है कक्षा 11 से 12 वाले में लैंग्वेज पेपर में फेल है, एक तरह से समझिएगा। देखिए कक्षा 9 से 10 वाले के कैंडिडेट ये जो है साठ डॉक्यूमेंट जो है अपलोड नहीं किए हैं या उपलब्ध नहीं कराए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की वजह से, तो इनका ये कारण दिखाया है। रोल नंबर ये है, कक्षा 9 से 10 को ध्यान रखिएगा, एस्टेट इज नॉट अपलोड, जो डॉक्यूमेंट होता है एस्टेट का उस इन्होंने अपलोड नहीं किया है। कुछ यहाँ पर सीटेट का भी लगाना हो, देखिए CTET certificate not in declared, ऐसे जो चीजें लिखी आ रही है, तो ये जो है मेन चीजें हो जाएगी इनका मेरिट लिस्ट में नाम न आने का, कक्षा 9 से 10वीं तक। आगे और क्वालिफाई लैंग्वेज वाला भी दिखाते हैं आपको। चलिए कक्षा 9 से 10 तक लैंग्वेज पेपर में नॉट क्वालिफाइड है तो उनको दिखा रहा है। देखिए यहाँ पर कुछ अभ्यर्थी जो है एब्सेंट हैं और कुछ अभ्यर्थी जो है नॉट क्वालिफाइड है लैंग्वेज पेपर में। कक्षा 9 और 10वीं वाले जो स्टूडेंट हैं उनकी बात कर रहा हूँ। अभी प्राइमरी का जो है ये सब नहीं आया हुआ है लिस्ट कि कौन सा कैंडिडेट किसमें फेल है या किस वजह से नहीं आया है नाम, वो जो है मेन कारण अभी नहीं आया है, तो ये बताना भी गलत है। बाकी चीजें इन सभी की पीडीएफ आपको चाहिए नीचे टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा, वहां पर सभी आपकी पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.